राजीव, अभी जब हम डिबेट कर रहे हैं, हमारे नीचे स्क्रीन पर ब्रेकिंग न्यूज चल रही है, बीजेपी ने अपनी स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है।
स्टार प्रचार।
उस लिस्ट में नरेंद्र सिंह तोमर का नाम है, स्मृति ईरानी का नाम है, नितिन गडकरी हैं और सारे केंद्रीय नेता हैं। इस लिस्ट के बारे में जब भी चर्चा होगी तो बहस एक बार फिर से यही छिड़ेगी कि जो केंद्रीय नेतृत्व है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम, इन स्टेट इलेक्शंस के लिहाज से किसकी स्टार प्रचारकों की लिस्ट में ज्यादा दम है, किसके पास ऐसे बड़े नेता केंद्रीय हैं जो वहां पर लोकल लेवल पर जाकर वोट खींच सकते हैं।
देखिए, चुनाव आयोग की एक शर्त होती है, एक उसका, हाँ, चुनाव आयोग की एक शर्त नियम है कि आपको किस किस स्टेट में स्टार प्रचारक भेजने हैं, उनकी लिस्ट आपको भेजनी पड़ती है, उनकी सभाएं, उनकी सिक्योरिटी, उनके सबके लिए तो ये पार्टियां देती हैं।
योगी जी भी हैं,
ये बात जो आपने पूछा उससे पहले मैं ये कहूँ कि राधिका जी और राखी जी ने जितनी ज़बरदस्त डिबेट की है और तथ्यों के साथ बातें रखी है, वो बहुत दिनों के बाद मुझे सुनाई पड़ा और दिखाई पड़ा। इसके लिए दोनों बधाई की बात है। और मैं ये सोच रहा था कि महिला आरक्षण की इतनी चर्चा की जाती है, आ, आ, काबिलियत जो है आरक्षण की मोहताज नहीं होती है। और ये जो महिला आरक्षण को लोग कहते हैं कि बहुत बड़ा मुद्दा है, ये है वो है, मुझे मुझे पक्का यकीन है कि हमारी जब तक ज़िंदगी है तब तक महिला आरक्षण कोई बहुत कारगर उपाय नहीं होगा। क्योंकि मैं देख रहा हूँ दसियों प्रधान आ, मेरे जानने वाली जो महिलाएं हैं, सबके पति ही झंडारोहण कर रहे हैं 26 जनवरी और 15 अगस्त को, और वही जा रहे हैं।
शिवराज सिंह का भी नाम है, शिवराज सिंह का स्टार प्रचारकों की लिस्ट में नाम है।
हाँ, तो वो होता होता क्या है कि महिला आरक्षण में पहले बड़े बेटे, बड़े नेताओं की पत्नियों को, बहुओं को, बेटियों को, उन्हीं को टिकट कुछ 20-25 साल अभी यही क्रम चलेगा। राधिका जी और राखी जी को टिकट मिलना चाहिए सबसे पहले, आरक्षण की बात बाद में। अब बात यह है कि नहीं, जो लोग डिलीवर कर सके। और अब बात यह है, जो आपने स्टार प्रचारक की बात की, तो इस देश में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद सबसे ज्यादा किसी स्टार प्रचारक की डिमांड है तो उसका नाम उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ है।
हाँ, हाँ,
और आप देखिएगा सबसे ज्यादा डिमांड में वही रहते हैं, अमित शाह जी को छोड़ करके। और ये तीन नेताओं की डिमांड सबसे ज्यादा, 40 नाम तो दिए गए हैं, 40 में कितने की सभा ही नहीं लगेगी, आप भी देखिए।
शिवराज सिंह का भी नाम है,
तो स्टार, वो तो सीएम है, तो स्टार प्रचार,
मैं वही बता रहा हूं, जबकि वो, हाँ, जबकि सीएम का चेहरा नहीं है, नरेंद्र सिंह तोमर का नाम है।
स्टार प्रचार, अरे अठारह अठारह साल वो सीएम रहे हैं, आज भी मध्य प्रदेश में।
हाँ,
मैं बताऊं अब आपको,
नहीं, मैं मैं इसलिए पूछ रहा हूं ये बात क्योंकि हाल के दो चार पांच दिनों में, एक हफ्ते को आप देखेंगे, बीजेपी ने अपनी स्ट्रेटेजी थोड़ी सी बदली है।
बदली है वो सीधे सीधे जिस तरह से वसुंधरा और शिवराज जी को और रमन सिंह को किनारे रख रहे थे, अब उनको सेंटर स्टेज में ला रहे हैं।
हाँ,
वही मैं बता रहा हूं कि मैं मध्य प्रदेश गया था, मैं आपको, मुझे भी हैरत होती है एक देख के और ये बोलते हुए भी कि 18 साल तक मुख्यमंत्री रहने के बावजूद, लोगों के ये कहने के बावजूद कि मैं 10 साल का जब था तब शिवराज सिंह मुख्यमंत्री थे, अब मेरा बेटा 8-10 साल का है वही मुख्यमंत्री, इसके बावजूद शिवराज सिंह चौहान के चेहरे के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। ये मैं आपको बात बता रहा हूं जो मैंने देखा है ग्राउंड पे, कोई ऐसा नहीं है जो शिवराज सिंह चौहान, लोगों का गुस्सा कुछ और कारणों से है, मगर शिवराज सिंह चौहान बेकार है, उसे हट जाना चाहिए, बहुत दिन हो गया, ये ऐसा कतई नहीं है। शिवराज सिंह चौहान आज भी भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश के सबसे लोकप्रिय चेहरा है, जन जन तक पहुंचे चेहरा है, महिलाओं में सर्वाधिक लोकप्रिय नेता है। ये उनकी, मैं बहुत दंग रहता हूं, मुझे जब भी मैं लोगों से गांव देहात में बात करता हूं सब कहते हैं नहीं मामा अच्छा है, नहीं मामा ही आएगा, मामा के अलावा कौन आएगा। चंबल रीजन में लोग नरेंद्र सिंह तोमर की बात करते हैं, सिंधिया की बात करते हैं, लेकिन पैन मध्य प्रदेश आपको शिवराज सिंह चौहान का नाम लेने वाले लोग आज भी इसी तरह, चाहे जिसको केंद्रीय नेतृत्व जिसके सिर पर हाथ रख दे वो अलग बात है, लेकिन वसुंधरा राजे भारतीय जनता पार्टी की सबसे लोकप्रिय, सबसे जनप्रिय और पैन राजस्थान उनकी पकड़ बाकी नेताओं से बहुत ज्यादा है। अब।